Hello Dosto, Namskar. आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Chopra education और मैं हूं Harsahay Chopra. दोस्तों, काफ़ी सारे स्टूडेंट कमेंट्स करके ये जानना चाहते हैं कि एब्रोड से MBBS करना उचित रहेगा या नहीं, एब्रोड से MBBS करने के क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान हैं। तो इस वीडियो में हम एब्रोड से MBBS के बारे में चर्चा करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि एब्रोड से MBBS कराने वाली किसी भी कंसल्टेंसी से मेरा कोई संबंध नहीं है। मैं अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग यहाँ पर विचार रखने वाला हूँ। आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अगर अच्छा नहीं लगे तो आप डिसलाइक कर देना। दोस्तों, इस बात को हम अच्छी तरह से जानते हैं कि इंडिया के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की फीस बहुत ही कम है, लेकिन प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की फीस बहुत ही ज़्यादा है। जिन स्टूडेंट का गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन नहीं हो पाता है वो या तो इंडिया के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज से MBBS करते हैं या फिर एब्रोड से MBBS करते हैं। प्राइवेट मेडिकल कॉलेज व एब्रोड से MBBS करने की फीस वहन न करने वाले स्टूडेंट ड्रॉप ले लेते हैं। अभी मेरा यहाँ ये मानना है कि अगर आपको आपके मार्क्स अच्छे हैं और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन नहीं हो रहा है तो आप इंडिया की प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की फीस वहन कर सकते हैं, तो आपको इंडिया से ही MBBS करना चाहिए। लेकिन अगर आपके मार्क्स भी ठीक हैं और इंडिया की प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की फीस वहन नहीं कर सकते तो आप एब्रोड से MBBS करके अपना डॉक्टर बनने का सपना पूरा कर सकते हैं। अगर आप नीट में सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क्स जो 120 या 130 के नियर बाई होते हैं, हर साल अलग-अलग होते हैं, वही लाते हैं, तब भी आप एब्रोड से MBBS कर सकते हैं। मैंने सुना है एब्रोड से MBBS 20 या 25 लाख रुपए में हो जाता है। ये कंट्री और वहाँ की यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है। लेकिन अगर आप इंडिया के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में MBBS करते हैं तो मिनिमम फीस 50 लाख तक खर्च हो जाता है, वो भी अच्छे मार्क्स आने पर। जैसे जैसे मार्क्स कम होते जाते हैं ये फीस 1 से सवा करोड़ तक पहुंच जाती है। लेकिन एब्रोड में कम मार्क्स वाले स्टूडेंट को भी वही फीस लगती है। अभी आप MBBS चाहे इंडिया से करें या गवर्नमेंट, इंडिया के गवर्नमेंट या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज से करें या फिर एब्रोड से करें, नीट सॉरी next exam सभी को देना होगा। इस next exam में वही स्टूडेंट पास होगा जिसने MBBS की स्टडी ढंग से की है। अब मैं आपको बताऊं कि एब्रोड से MBBS करने के फायदे क्या होंगे। तो आप 20-25 लाख रुपए में MBBS कंप्लीट कर लेंगे और ये आप नीट में क्वालिफाइंग मार्क्स लाने के बाद भी कर सकते हैं। यही फायदा है एब्रोड से MBBS करने का। एब्रोड से MBBS करने का नुकसान ये हो सकता है कि आपको इंडियन स्टूडेंट के साथ next exam देना होगा। लेकिन अगर आप MBBS में अच्छी स्टडी की है, इस नुकसान से आप उबर सकते हैं। तो वीडियो के अंत में यही कहना चाहूँगा कि अगर आपके किसी वजह से NEET 2020 में मार्क्स कम आ जाते हैं और आपके पास 20-25 लाख रुपए का बजट है तो आप अब्रॉड से MBBS करके अपना डॉक्टर बनने का सपना पूरा कर सकते हैं। इसके लिए आपको बेस्ट कंट्री की बेस्ट यूनिवर्सिटी चूज करनी होगी। कुछ ऐसे कंट्री भी हैं जहां पर MBBS के साथ साथ fmge की स्टडी भी करवाई जाती है। हालांकि अभी तक fmge के पास का परसेंटेज 8-9 ही है, फिर भी आप MBBS में अच्छी मेहनत करेंगे तो आपके लिए कोई मुश्किल नहीं होगा। तो दोस्तों, ये MBBS abroad के रिगार्डिंग मेरे कुछ पर्सनल ओपिनियन थे। आपको अपने बजट के अकॉर्डिंग और NEET 2020 के रिजल्ट आ जाने के बाद उसके अकॉर्डिंग आप डिसाइड कर लें। मेरे से अगर आपको कोई सलाह की ज़रूरत है तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक ज़रूर करें। तो दोस्तों, मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।